नमस्कार बच्चों, आज हम कक्षा पाँच की हिंदी व्याकरण पुस्तिका का पाठ नंबर तीन पढ़ेंगे, जिसका नाम है शब्द विचार। क्या नाम है? शब्द विचार। वर्णों का वह सार्थक समूह जिसका कुछ अर्थ हो, शब्द कहते हैं। जिन वर्णों का कुछ भी अर्थ न हो उन्हें शब्द नहीं कहते। जैसे घर, कमल, बरगद। तो यहाँ इन तीनों शब्दों का एक अर्थ है। बरगद एक पेड़ का नाम है, कमल एक फूल का नाम है और घर माने घर ही होता है जिसमें हम लोग रहते हैं। तो इन तीन शब्दों का अर्थ निकलता है, तो इसलिए ये कैसे हैं? शब्द कहलाते हैं। तो परिभाषा पढ़ते हैं हम। वर्णों वर्णों वह सार्थक समूह जिसका कुछ न कुछ अर्थ निकलता हो। वर्णों वह सार्थक समूह जिसका कुछ न कुछ अर्थ निकलता हो, शब्द कहलाते हैं। अब हम शब्दों का वर्गीकरण करते हैं, यानी शब्द कितने प्रकार के होते हैं। शब्द कितने प्रकार के होते हैं। शब्दों का मुख्य रूप से चार आधारों पर वर्गीकरण किया गया है। यानी जो शब्द हैं उनका जो वर्गीकरण किया गया है, जो बांटा गया है, चार प्रकार से हैं। पहला, उत्पत्ति के आधार पर। उत्पत्ति के आधार पर। नंबर दो, बनावट के आधार पर। नंबर तीन, प्रयोग के आधार पर। और नंबर चार, अर्थ के आधार पर। अब हम आगे इन चारों के बारे में डिटेल में पढ़ेंगे विस्तारित रूप से। पहला है उत्पत्ति के आधार पर। चलिए स्टार्ट करते हैं। उत्पत्ति के आधार पर। उत्पत्ति का अर्थ है जन्म। इस आधार पर शब्दों का यह पता लगाया जाता है कि शब्द का आगमन कहाँ से हुआ है। इस आधार पर हिंदी के शब्दों को चार भागों में विभाजित किया गया है, जैसे तत्सम शब्द। बच्चों, जो उत्पत्ति का आधार है उसको भी चार भागों में बांटा गया है। नंबर एक, तत्सम शब्द। नंबर दो, तद्भव शब्द। नंबर तीन, देशज शब्द। नंबर चार, विदेशज शब्द। तो पहले हम तत्सम शब्द के बारे में पढ़ेंगे। जो शब्द मूल रूप से संस्कृत के हैं, जो शब्द मूल रूप से संस्कृत के हैं और उसी रूप में हिंदी भाषा में प्रयोग किए जाते हैं, उन्हें तत्सम शब्द कहते हैं। जैसे कुछ उदाहरण निम्नलिखित हैं।
आइए दोबारा पढ़ते हैं। जो शब्द मूल रूप से संस्कृत के हैं और उसी रूप में हिंदी भाषा में प्रयोग किए जाते हैं, उन्हें तत्सम शब्द कहते हैं। जैसे अंधकार, ये एक संस्कृत का शब्द है, हिंदी में भी हम इसको अंधकार ही लिखते हैं और संस्कृत में भी अंधकार। अधीन, आक्रमण, आनंद, आकाश, आकार, उच्च, उत्साह, पृथ्वी, पवित्र, पर्वत, राष्ट्र। तो ये सभी शब्द कैसे हैं? तत्सम शब्द हैं। कौन से हैं? तत्सम शब्द। यहाँ और भी बहुत सारे हैं, आप इन सभी को पढ़ेंगे। हम आगे चलते हैं। तद्भव शब्द। तद्भव शब्द किसे कहते हैं? जो शब्द संस्कृत के हैं परंतु हिंदी भाषा में आने पर उनका स्वरूप बदल गया है। यानी शब्द तो शब्द तो संस्कृत के हैं, लेकिन जब उनका प्रयोग हिंदी भाषा में किया गया तो उनका रूप बदल गया। तद्भव शब्द कहलाते हैं। नीचे कुछ तद्भव और तत्सम शब्द दिए गए हैं। देखिए, तद्भव, तत्सम तो अभी हमने ऊपर पढ़ा था। तो जैसे अंधकार था तो अंधकार को तद्भव में क्या लिखा गया? अंधेरा। यानी शब्द तो संस्कृत का था, लेकिन जब वो तद्भव में आया तो उसका रूप बदल गया, अंधकार से अंधेरा हो गया। बहु वधु, पत्ता पत्र, नाच नृत्य, धुआं धूम्र, दही दधी, छेद छिद्र, चांद चंद्रमा, गांव ग्राम, घी घृत, कोयल कोकिल। तो बच्चों यहाँ पर ये बहुत सारे शब्द दिए हुए हैं तत्सम और तद्भव के, तो ये सभी आपको पढ़ने हैं और याद करने हैं। चलिए आगे चलते हैं। तीसरा है देशज शब्द। देशज, देशज, देशज शब्द वे शब्द होते हैं जो अपने देश की भाषाओं से ही लिए गए हैं, इन्हें देशज शब्द कहते हैं। जैसे आटा, खटपट, बरगद, चुटकी, ठेला, थाल, कड़क, खर्राटा, भोंपू, चुन्नट, डिबिया, दमादम। तो ये और भी यहाँ पे शब्द हैं, आप इनको भी पढ़ेंगे और याद करेंगे। ये सारे हमारे देशज शब्द हैं। अब आता है नंबर चार, विदेशज शब्द। नंबर चार क्या हुआ? विदेशज शब्द। विदेशी भाषाओं के वे शब्द जो हिंदी में अपना लिए गए हैं, विदेशज शब्द कहलाते हैं। बहुत से विदेशी शब्द हैं जो पूर्ण रूप से हिंदी में घुल मिल गए हैं। सबसे अधिक शब्द अरबी, फारसी और अंग्रेजी से आए हैं। अरबी फारसी से आए शब्द इरादा, अगर, गंदा, तेज, दफ्तर, आईना, साल, साफ, फसाद, इशारा, असर, गवाह, तहसील, दीवार, आगरा, हिरासत, सुस्त, बहादुर। तो बच्चों इसी तरीके से ये भी सारे अरबी फारसी से ही शब्द लिए गए हैं, तो इनको भी आप पढ़ लेंगे। अब आगे चलते हैं। अंग्रेजी से आए शब्द, वो कहाँ से आए थे? अरबी और फारसी। अब जो अंग्रेजी से हिंदी में शब्द आए हैं, engine, police, collar, pant, coat, tax, कुली, पेंसिल, अपील, कॉपी, अफसर, टेलीफोन, पेन, टोस्ट, कप, कार। ये सारे शब्द कहाँ से आए हैं? अंग्रेजी से। कहाँ से आए बच्चों? अंग्रेजी से। अब चलते हैं नंबर दो, बनावट के आधार पर। बनावट के आधार पर शब्द के तीन भेद होते हैं। नंबर एक रूढ़ शब्द, नंबर दो यौगिक शब्द, नंबर तीन योग रूढ़ शब्द। रूढ़ शब्द, यौगिक और तीसरा है योग रूढ़, यानी इन दोनों को मिलाकर जो शब्द बना तीसरा वो योग रूढ़ है। अब पहले चलते हैं हम रूढ़ शब्द के बारे में। वे शब्द जो दूसरे शब्दों से मिलकर बनते हैं उनका विशेष अर्थ होता है। वे शब्द जो दूसरे शब्दों से मिलकर बनते हैं उनका विशेष अर्थ होता है, परंतु इनके टुकड़े करने पर इनका कुछ भी अर्थ नहीं रहता। वे रूढ़ शब्द कहलाते हैं, जैसे कमल, दूध, माता, पुस्तक, लोटा आदि। इनमें कम और ल, यानी कमल में कम और ल अलग अलग कर दें तो दोनों का कोई भी अर्थ नहीं निकलता। दूध, दू और ध, दूध को हम अलग अलग कर दें तो कोई भी अर्थ नहीं निकलता। इसी तरह से जब हम शब्द को अलग अलग करते हैं और उनका अर्थ नहीं निकलता तो वे रूढ़ शब्द कहलाते हैं। नंबर दो है यौगिक शब्द। नंबर दो क्या है? यौगिक शब्द। वे शब्द जो दो या दो से अधिक शब्दों के मेल से बनते हैं यौगिक शब्द कहलाते हैं। जैसे प्रधान जमा मंत्री। देखो प्रधान अलग होता है और मंत्री अलग होता है। जब हम इन दोनों को मिला दें तो क्या बनेगा? प्रधान मंत्री। यानी हमने यहाँ प्रधान और मंत्री दोनों को आपस में मिलाया, दोनों का अर्थ अलग अलग था। जब मैंने दोनों को मिलाया तो क्या बन गया? प्रधान मंत्री। इसी तरह से देव जमा दूत, देवदूत, राज जमा दूत, राजदूत, डाक जमा खाना, डाक खाना, देव जमा आलय, देवालय, पुस्तक जमा आलय, पुस्तकालय। यानी दो शब्दों को मिला के जब एक शब्द बनता है उसको पुस्तकालय यानी यौगिक शब्द कहते हैं। दोबारा पढ़ते हैं परिभाषा। वे शब्द जो दो या दो से अधिक शब्दों के मेल से बनते हैं यौगिक शब्द कहलाते हैं। तो यहाँ पर देवालय, पुस्तकालय, चिड़ियाघर, शक्तिशाली, ये दो शब्दों से मिलाकर बने हैं। समझ में आया बच्चों? यौगिक शब्द जो दो या दो से अधिक शब्दों के मेल से बनते हैं उनको यौगिक शब्द कहते हैं। आगे चलते हैं, तीसरा है योगरूढ़ शब्द। योग रूढ़ वे शब्द जो अपने साधारण अर्थ को छोड़कर विशेष अर्थ प्रकट करते हैं उन्हें योगरूढ़ शब्द कहा जाता है। इनमें रूढ़ व यौगिक दोनों प्रकार के शब्दों की विशेषताएं होती हैं, अर्थात यौगिक शब्दों के समान उनके सार्थक खंड किए जा सकते हैं तथा रूढ़ शब्दों के समान इनका एक विशेष पारंगत व प्रचलित अर्थ होता है, जैसे यौगिक रूढ़, शाब्दिक रूप और विशेष अर्थ। देखिए योग, यहाँ जो शब्द लिखे हुए हैं वो है योग रूढ़ शब्द। यहाँ पे शाब्दिक अर्थ, उनका क्या अर्थ निकलता है और विशेष अर्थ यानी उन सबको मिला के क्या बनना चाहिए। जैसे दशानन, दशानन, इनका शाब्दिक अर्थ है दस सिर वाला। जैसे रावण, एक विशेष नाम दिया गया रावण। पीताम्बर, पीले वस्त्र धारण करने वाला कौन? विष्णु। निशाचर, रात में घूमने वाला कौन? राक्षस। पंकज, कीचड़ में खिलने वाला कौन? कमल। यानी एक शब्द को जब उसमें शाब्दिक अर्थ निकलते हैं, जैसे हमने बोला दशानन यानी दस सिर वाला, तो दस सिर वाला कौन होता है? रावण। समझ में आया बच्चों? चलिए अब आगे चलते हैं। अब आते हैं प्रयोग के आधार पर शब्द भेद। प्रयोग के आधार पर शब्द भेद। प्रयोग के आधार पर शब्द के दो भेद होते हैं। पहला है विकारी शब्द, दूसरा है अविकारी शब्द। पहला विकारी शब्द क्या होता है? वाक्य में प्रयोग होने पर जिन शब्दों का रूप बदल जाता है उन्हें विकारी शब्द कहते हैं। वाक्यों में प्रयोग होने पर जिन शब्दों का रूप बदल जाता है उन्हें विकारी शब्द कहते हैं। जैसे बच्चा पढ़ता है, अब मैंने जब इसको बदल के लिखा बच्चे पढ़ते हैं, तो अर्थ बदल गया। यहाँ पे एक बच्चा था और यहाँ पे बहुत सारे बच्चों में काम पढ़ने का ही कर रहे हैं दोनों, ठीक है। तो क्या लिखा है, वाक्यों में प्रयोग होने पर जिन शब्दों का रूप बदल जाए, यानी हमने जो पहला था बच्चा पढ़ता है, इसका रूप बदल दिया, बच्चा को कर दिया बच्चे, पढ़ता को पढ़ते, है को हैं, रूप बदल दिया, लेकिन अर्थ निकलता है। तो ये विकारी शब्द हैं। लड़का खेलता है, लड़के खेलते हैं। मेज पर पुस्तक रखी है, मेज पर पुस्तकें रखी हैं।
तो बच्चों, अब आता है दूसरा अविकारी शब्द। अविकारी शब्द क्या है? जिन शब्दों के रूप में लिंग, वचन और कारक के कारण कोई परिवर्तन नहीं होता, उन्हें अविकारी शब्द कहते हैं। ये चार प्रकार के होते हैं। नंबर एक क्रिया विशेषण, नंबर दो संबोध संबंध बोधक, नंबर तीन समुच्चय बोधक, नंबर चार विस्मय बोधक। नंबर एक क्रिया विशेषण। क्रिया विशेषण अंदर, कल, तेज, धीरे धीरे, यानी जिस शब्दों से ये पता लगे कि कोई काम हो रहा है, क्या काम हो रहा है, ठीक है। जैसे अंदर, कोई अंदर आ गया, कल कल आएगा, तेज बहुत तेज दौड़ना, धीरे धीरे बहुत स्लोली चलना, यानी धीरे धीरे, तो क्रिया हो रही है, इसलिए हमने उसको क्रिया विशेषण कहा। दूसरा है संबंध बोधक, ऊपर, अतिरिक्त, बराबर आदि। संबंध बोधक, किसी वस्तु का संबंध बताना। नंबर तीन समुच्चय बोधक, या और आदि। समुच्चय बोधक या और आदि। नंबर चार विस्मय बोधक, विस्मय बोधक यानी अरे, आह, वाह आदि, यानी अचानक से कोई वर्डों का उच्चारण करना। नंबर चार आता है अब अर्थ के आधार पर शब्द भेद। अर्थ के आधार पर शब्द भेद कितने होते हैं? अर्थ के आधार पर शब्द के दो भेद होते हैं, एक होता है सार्थक और एक होता है निरर्थक। नंबर एक सार्थक, नंबर दो निरर्थक। आइए अब जानते हैं सार्थक शब्द क्या होते हैं। जिन शब्दों का कुछ न कुछ अर्थ निकलता है, जिन शब्दों का कुछ न कुछ अर्थ निकलता है उन्हें सार्थक शब्द कहा जाता है। जैसे लड़की, फूल, खेलना आदि। सार्थक शब्द चार प्रकार के होते हैं। सार्थक शब्द चार प्रकार के होते हैं। एक एकार्थ शब्द, नंबर दो अनेकार्थक शब्द, नंबर तीन समानार्थक शब्द, नंबर चार विपरीतार्थक शब्द। अब चलते हैं नंबर दो पर, यानी निरर्थक शब्द। जिन शब्दों का कुछ भी अर्थ नहीं निकलता वे निरर्थक शब्द कहलाते हैं, जैसे वाय, वानी, वाना आदि। इनका कोई भी अर्थ नहीं है, तो ये कैसे शब्द हैं? निरर्थक शब्द। तो बच्चों, आज आपने पार्ट नंबर तीन पढ़ा, जिसका नाम था शब्द विचार। और इस पार्ट में आपने क्या-क्या पढ़ा एक बार देख लेते हैं हम लोग। चलिए स्टार्ट करते हैं। वर्णों के मेल को शब्द कहते हैं।
वर्णों के मेल को शब्द कहते हैं। शब्दों का वर्गीकरण चार प्रकार से किया जाता है। बनावट के आधार पर शब्द तीन प्रकार के होते हैं। प्रयोग के आधार पर शब्द दो प्रकार के होते हैं। सार्थक शब्द चार प्रकार के होते हैं। सार्थक शब्द चार प्रकार के होते हैं। यौगिक शब्द यौगिक शब्द दो शब्दों के मेल से बनते हैं। तो ये बच्चों पार्ट नंबर तीन था शब्द विचार। अब आप इसको कम से कम दो बार पढ़ेंगे और पूरे पाठ को याद भी करेंगे।